बच्चों, हम पढ़ रहे थे हमारा Class 11 physics का chapter number 7, system of particles and rotational motion, और जिसमें मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमारा टॉपिक चल रहा है पिछले 3-4 वीडियो से। लास्ट वीडियो के अंदर मैंने बात की थी एक रिंग का मोमेंट ऑफ इनर्शिया अगर आपको फाइंड करना हो तो कैसे फाइंड करेंगे, और आज के वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि अगर एक डिस्क हो और उस डिस्क का आपको moment of inertia find out करना हो तो वो किस तरह से फाइंड होगा। मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या है ये दोबारा से मैं आपको रिमाइंड कर देता हूं कि भाई एक ऑब्जेक्ट ऐसे सीधा सीधा जा रहा है, ऐसे सीधा सीधा जा रहा है, अगर मैं उसका मास बढ़ा दूं, एक बस है या एक ट्रक है, ठीक है, छोड़ो एक कार है एक ट्रक है, कार को धक्का मारूं ज्यादा तेज जाएगी या ट्रक को धक्का मारूं धीरे जाएगा, किसका फर्क है? मास का फर्क है। अच्छा अभी देखना, अच्छा फोर्स मैंने चेंज नहीं किया, फोर्स मैंने सेम लगाया, कार को भी सेम फोर्स लगाया, ट्रक को भी सेम, फिर भी ट्रक धीरे गया और कार तेज गई। यहां देखो, ये बात मैं वैसे कई बार बता चुका हूं आपको। देखो यहां पे मैंने इसको सेंटर में यहां पे बिल्कुल फिक्स कर दिया है और इसको मैंने ऐसे जोर से मारा, इसने रोटेट किया। अब इतना ही फोर्स मैं दोबारा लगाऊंगा, लेकिन इसको कॉर्नर से फिक्स कर रहा हूं, देखो साइड से कॉर्नर से फिक्स कर दिया, क्या उतना तेज रोटेट किया? अच्छा मास बदला क्या? यही कार था, उसमें तो कार और ट्रक के बीच मास का फर्क था यार, इसमें तो कोई मास का फर्क था ही नहीं, वही कार तब था वही कार अब है, लेकिन पोजीशन का फर्क आ गया कुछ ना कुछ। तो इसमें भी एक प्रॉपर्टी है जो रिस्पॉन्सिबल है रोटेशनल मोशन के अंदर, जो प्रॉपर्टी मास का काम करती है वही है मोमेंट ऑफ इनर्शिया। जब सीधी सीधी डायरेक्शन में जब आप चलते हो ना तो जो प्रॉपर्टी मास का काम करती है, वैसे जब रोटेशनल मोशन होता है तो एक प्रॉपर्टी है जो, अ, रोटेशनल मोशन में भी मास की तरह ही वर्क करती है, वो क्या है? मोमेंट ऑफ इनर्शिया, पर वो मास नहीं है। और उसका फॉर्मूला हम फाइंड आउट कर चुके हैं और मैं अभी लिख देता हूं क्या है वो, I equals to M dot R square. I है हमारा मोमेंट ऑफ इनर्शिया, M है हमारा मास और R है जिस पॉइंट पे, फिक्स पॉइंट से जिस पॉइंट पे हमारा जो सर्कल रोटेट कर रहा है, यानी जहां पे रोटेशन हो रही है उस पार्टिकल की, आर वो डिस्टेंस है। अब हम बात कर रहे हैं एक डिस्क के बारे में, तो एक डिस्क को हम मान लेते हैं, तो ये हमारे पास एक डिस्क है। अब डिस्क जो है वो एक रिंग की तरह से तो होती नहीं है, डिस्क है वो तो बिल्कुल भरी हुई होती है, तो इस डिस्क को हम भर देते हैं। ये है हमारी डिस्क, ठीक है, ये डिस्क है वो बिल्कुल भरी हुई है। अच्छा यार, यहां पे इसके अंदर से जा रहा है एक्सिस ऑफ रोटेशन, यहां से जा रहा है और यहां अंदर से यहां से निकल रहा है। देखो इस बात आप समझ गए होंगे, मतलब ये चीज बिल्कुल ऐसे नहीं है और इसके अंदर से कोई चीज नहीं जा रही है। देखो यहां पे ये है हमारी डिस्क, ये हमारी डिस्क है, इसको मैंने ऐसे रखा हुआ है और इसके अंदर से देखो ये जा रही है, समझ पा रहे हो? ये ऐसी सिचुएशन है, ऐसे डिस्क हमारी रोटेट कर रही है, समझ पा रहे हो ये सिचुएशन, इस सिचुएशन की मैं बात कर रहा हूं। अब यार मैं ये फाइंड आउट करना चाहता हूं कि मेरी इस डिस्क का, ये चीज क्या है ना, ये डिस्क है ना वो ऐसे ऐसे रोटेट कर रही है चारों तरफ, ये फिक्स है, ये एक्सिस ऑफ रोटेशन है, इसके चारों तरफ डिस्क ऐसे रोटेट कर रही है। और मैं ये फाइंड करना चाहता हूं कि मेरी इस डिस्क का, ठीक है, डिस्क लिखो या डिस्क लिखो, बात एक ही है। तो मेरी इस डिस्क का moment of inertia क्या है? अब यार इसके लिए देखो, अगर पूरी डिस्क की अगर एक साथ बात करी जाए तो डिस्क तो बहुत छोटे-छोटे पार्टिकल से मिलकर बनी होगी। तो मैं इस डिस्क को छोटी-छोटी रिंग्स में तोड़ लेता हूं। तो इस डिस्क को मैं थोड़ा सा देखिए डिफरेंट मेथड से बना देता हूं। मान लो ये मेरी डिस्क है, ये मेरी डिस्क है, और इस डिस्क को मैं कहां से देख रहा हूं, ऐसे ऊपर से देख रहा हूं, ऐसे ऊपर से, समझ पा रहे हो ना, ऐसे एक्सिस ऑफ रोटेशन है, चारों तरफ डिस्क रोटेट कर रही है, मैं ऐसे ऊपर से देखने लग रहा हूं, तो मुझे डिस्क ऐसी दिखाई देगी, और बीच में मेरा जो एक्सिस ऑफ रोटेशन, ये वाली जो लाइन है जो मैंने फिक्स कर रखी है वो दिखाई देगी। यहां पे कुछ ऐसे एक पॉइंट की तरह से ऐसे तो दिखाई देगी, ऊपर से तो एक पॉइंट ही दिखाई देगा बस। और ये साइड में हम, हम, हमने क्या किया, इस डिस्क को छोटे छोटे सर्कल्स में बांट लिया। ये एक सर्कल है, ये एक सर्कल है, ये एक सर्कल है, ऐसे ये एक सर्कल है, ऐसे हमारी डिस्क वो बहुत सारे छोटे छोटे सर्कल से मिलके बनी है, ऐसा मैंने माना। अच्छा, जो ये हमारी डिस्क है इसकी रेडियस मान लो कितनी है, आर, ठीक है, और जो इस डिस्क का मास है वो है मान लो एम, इस डिस्क का मास है वो एम है। लेकिन यार ये जो छोटे छोटे सर्कल्स मैंने माने, इनमें से एक सर्कल देख लो, इस, इस डिस्क को छोटे छोटे सर्कल्स में बांट दिया और एक सर्कल है उसका मास कितना होगा डीएम, वो हमें फाइंड आउट करना होगा, वो हमें फाइंड करना होगा। और मान लो कि यार उस डिस्क की जो मैं बात कर रहा हूं उसकी जो रेडियस है ना वो क्या है, एक्स है। जिस डिस्क की मैं बात कर रहा हूं जिसको मैंने एज्यूम किया है, जिन छोटे छोटे डिस्क में बांटा है, मान लो एक डिस्क की जो रेडियस है वो क्या है, एक्स है, ठीक है। अगर पूरी डिस्क का मास एम है तो हमें तो एक यूनिट एरिया का मास चाहिए बस। तो यहां पे हमें फाइंड आउट क्या करना है, मास पर यूनिट एरिया। हमें फाइंड आउट करना होगा मास पर यूनिट एरिया, हमें मास पर यूनिट एरिया निकालना पड़ेगा। तो देखो मास पर यूनिट एरिया की जब बात होगी तो क्या हो जाएगा, मास अपॉन में यूनिट एरिया क्या होगा। यूनिट एरिया मतलब भाई सर्कल का एरिया क्या होता है यार, बता दो जल्दी से, क्या हो जाएगा, pi r square, pi r square, M upon में पाई आर स्क्वायर हो गया, ठीक है। लेकिन अगर बात करें उस छोटे से रिंग के एरिया की, ये तो पूरा एरिया ना, छोटे से रिंग के एरिया की, तो उसको लिखेंगे डीए, ठीक है, उसको डीए लिखेंगे। तो यहां पे हो जाएगा हमारे पास उसकी सर्कमफेरेंस, ये हो जाएगी टू पाई एक्स, उसकी रेडियस एक्स ही तो मान ली हमने, देखो तो टू पाई एक्स और इनटू में हो जाएगा d x, simple two pi x into में डी एक्स। हमें मास चाहिए था, मास पर यूनिट एरिया, यानी हमें उस छोटी सी डिस्क का मास चाहिए। अरे यहां पे लिखना पड़ेगा ना, moment of inertia निकालने के लिए दो चीजें चाहिए भाई तुमको, एक तो मास चाहिए, एक तो क्या चाहिए, मास, मास निकाल रहे हैं, मास की बात कर रहे हैं, और आर, आर की वैल्यू तो एक्स है ही, हमें पता है। और अब पूरी रिंग की बात, पूरी इस डिस्क की बात नहीं कर रहे हम, इस डिस्क का एक छोटा सा सर्कल, इस डिस्क को छोटे छोटे सर्कल में बांट लिया और उस एक सर्कल का, एक सर्कल का जो रेडियस है वो मैंने एक्स ले लिया। समझ पा रहे हो ना, यहाँ पे देखो टू पाई एक्स इंटू में डी एक्स, ये एरिया हो गया। एरिया होता है ना यार टू पाई आर, वैसे टू पाई एक्स हो गया, जैसे आर होता तो टू पाई आर हो जाता, अब टू पाई एक्स हो गया। अब छोटा सा टुकड़ा है डी एक्स, तो उसको मैंने डी एक्स लिख दिया यहाँ। अच्छा भाई डिफरेंशिएशन करते हैं, जब छोटे से टुकड़े की बात करते हैं तो डिफरेंशिएशन, अगर आप पीछे वाले वीडियोज फॉलो करते आ रहे हो मोमेंट ऑफ इनर्शिया के जो हमारे थे, तो आपको ये बात पता है, हम छोटा टुकड़ा लेके अज्यूम करते हैं, है ना। तो यहाँ पे अब हमें निकालना है डी एम। डी एम क्या है, एम तो है मास पूरे डिस्क का, और डिस्क के एक छोटे से रिंग का मास क्या है, डीएम, ये हमने मान लिया डीएम। तो इसको हम लिख सकते हैं, देखो अब ये जो टोटल है, देखो ये वाला जो चीज है इसके अपॉन में हम इसको कर देंगे, नहीं मास पर यूनिट एरिया को कर देंगे तो इसका मास आ जाएगा एम पाई आर स्क्वायर, ये मास पर यूनिट एरिया हो गया। इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे डी ए उस डिस्क के एरिया से, है ना, टू पाई एक्स इंटू में हो गया टू पाई एक्स और ये हो गया डी एक्स। जो कैंसिल आउट हो रहा है उसको कर दो भाई, पाई से पाई कैंसिल आउट हो रहा है, ठीक है, और आर है ये तो ऐसे कैसे रहेगा, एम भी ऐसे कैसे रहेगा, और एक्स डॉट डी एक्स है ना, टू से टू कर, पाई, पाई से पाई करना था, ये तो टू कर दिया हमने, है ना, टू तो ऐसे कैसे रहेगा। तो अब यहाँ पे नीचे जो हमारे पास बच गया है उसको लिख लेते हैं। तो ये बच गया हमारा डी एम इक्वल्स टू, ये मास आ गया, हमें देखो मास चाहिए था ना, मास निकाल रहे हैं। ये जो छोटा सा सर्कल हमने माना था, ये छोटे छोटे है ना सर्कल्स माने थे इसको हमने, तो उसका एक का मास निकाल रहा हूं। तो डी एम बराबर हो गया टू एम, टू एम अपॉन में देखो आर है, ये ऐसे कैसे आर, ऐसे कैसे आर स्क्वायर, और ये हो गया एक्स डी एक्स। अब क्या चाहिए भाई, अब हमें निकालना है इनर्शिया। अब इस टुकड़े का इनर्शिया निकाल लेते हैं। देखो अब इनर्शिया तो पूरे का निकालना है, पर इसका इनर्शिया पता चले तो फिर उसका क्या कर देंगे, इंटीग्रेशन कर देंगे। तो यहां पे हम रख देते हैं, ये हमने रखा भाई, इसका इनर्शिया क्या हो जाएगा, डी आई। भाई वैसे इनर्शिया आई होता है और छोटे से टुकड़े की इनर्शिया की बात हो रही है तो डी आई डिफरेंशिएट करेंगे ना, तो ये हो गया डी आई और इक्वल्स टू, फॉर्मूला लगाओ, देखो मास इंटू में आर होता है, तो मास कितना है, इस टुकड़े का मास डी एम है, ये हमने रखा डी एम, और इनटू में क्या होगा, देखो आर स्क्वायर, इसकी रेडियस बताओ कितनी है, जो छोटी सी रिंग माननी है उसकी रेडियस एक्स माननी है हमने, तो एक्स स्क्वायर, देखो एम आर स्क्वायर, तो यहाँ पे एम, एम की जगह तो डी एम हो गया और यहाँ पे एक्स है तो ये हो गया एक्स स्क्वायर। चलो भाई इसको अब सोल्व करते हैं आगे। तो देखो यार ये जो पूरा है हमें तो इसकी वैल्यू निकालनी है, मतलब हमें तो इसके पूरे का इनर्शिया निकालना है। तो पूरे का इनर्शिया कैसे आएगा भाई, डी आई को आई में कैसे बदलें, डी आई को आई में कैसे बदलें, डिफरेंशिएट किया था, इंटीग्रेशन कर दो वापस आई हो जाएगा। तो डी आई का इंटीग्रेशन करेंगे तो आई आ जाएगा भाई, डी आई का इंटीग्रेशन करेंगे तो आई आ जाएगा, आई इक्वल्स टू हो जाएगा डी एम, ये हो जाएगा डी एम और एक्स स्क्वायर। अब साइड में लिख देता हूं यहां पे, ठीक है, तो देखो डी एम और एक्स स्क्वायर, डी एम की वैल्यू को उठा के रख दो टू एम आर स्क्वायर, तो आई बराबर हो जाएगा two M, two M upon में R square, two M upon में आर स्क्वायर, और साथ में देखो क्या है एक्स डी एक्स, एक एक्स स्क्वायर यहाँ है तो एक्स की पावर क्यूब, तो ये तो बाहर रह गया, और एक्स की पावर क्यूब और डॉट में डी एक्स। भाई कांस्टेंट चीजें तो हमेशा बाहर आई जाती है ना, तो कांस्टेंट को बाहर ले लिया, एक्स की पावर क्यूब और डी एक्स। अब देखो लिमिटेशंस क्या लगाऊं मैं, तो यार मैंने इस पूरी डिस्क को छोटे छोटे सर्कल्स में डिवाइड किया है, छोटे छोटे सर्कल्स में डिवाइड किया है। सबसे छोटा सर्कल जो यहां सेंटर में होगा, यहां सेंटर में सबसे छोटा सर्कल ये यहां सेंटर में, उसकी रेडियस तो लगभग जीरो के बराबर होगी, ठीक है। और जो सबसे बड़ा सेंटर होगा, मतलब सबसे बड़ा सर्कल होगा, उसकी रेडियस इस आर के बराबर होगी, सबसे बड़ा सर्कल उसकी रेडियस डिस्क की रेडियस के बराबर होगी। तो जीरो से आर, अगर मैं जीरो से आर तक लेकर के सारी रिंग्स का, अ, moment of inertia निकाल दूं तो भाई पूरे डिस्क का moment of inertia आ गया। तो यहां से लिमिटेशंस को, जो लिमिट है उसको हम पुट कर देंगे जीरो से लेकर के, जीरो से लेकर के आर तक, जीरो से लेकर के आर तक। अब तो बस कुछ नहीं रहा यार, सोल्व करना है। तो यहां से देखो आ जाएगा हमारे पास I equals to, I equals to two M upon में आर क्यूब ऐसे का ऐसे, टू एम अपॉन में आर क्यूब ऐसे का ऐसे। यहां पे क्या बचेगा देखो एक्स की पावर फोर अपॉन में फोर, एक्स की पावर फोर अपॉन में फोर, लिमिट्स को रख दो जीरो से आर, जीरो से आर, बहुत बढ़िया, जीरो से आर। अब तो क्या करना है, upper limit minus lower limit, math पढ़ने वाले बच्चे हो, अब इतना तो आता ही यार, लिमिट्स को पुट करना तो आता ही होगा आपको। तो देखो I equals to, तो ऊपर वाली लिमिट को मैं इसकी जगह पुट करूंगा, तो देखो टू से ये कैंसिल आउट हो जाएगा। देखो मैं एक बार करके दे, देखते हैं, यहां से टू एम अपॉन में और ये कर देते हैं आर क्यूब, ठीक। और यहां पे हो जाएगा देखो एक्स की आर की पावर फोर, आर की पावर फोर अपॉन में फोर माइनस हो जाएगा आर की पावर जीरो अपॉन में फोर, तो सिर्फ ये बचेगा हमारे पास। जब ये बचेगा तो हम देखो क्या काट सकते हैं, अरे उधर तो जीरो की पावर यार चार अपॉन में चार जीरो ही होगा, क्या ही कुछ लिखो चाहे मत लिखो, है ना। तो यहां से हो जाएगा टू और आर की पावर थ्री और आर केवल अकेला बच जाएगा, फोर पावर कैंसिल हो गई, केवल अकेला बच गया आर, तो ये हो जाएगा एम आर। यहां पे कुछ तो मिस्टेक है भाई साहब, कुछ ना कुछ तो मिस्टेक है। देखो यार यहां आर स्क्वायर था और यहां पे अरे आर की क्यूब, क्यूब रख दिया हमने गलती से, है ना, यहां पे आर स्क्वायर होगा, यहां पे आर स्क्वायर होगा तो यहां पे आर की पावर दो बच जाएंगी, सही बात है। तो M R square by two, तो आई बराबर क्या आ जाएगा, आई बराबर आ गया M R square divided by two. ये हमारा आ चुका है फॉर्मूला, ये हमारा आ गया है formula I equals to M R square by two, I equals to M R square divided by two.
ये है हमारा मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसी डिस्क के लिए। तो अगर कोई डिस्क का आपको मास मिल जाए, उसकी रेडियस में मिल जाए, और अगर आपसे पूछे कि भाई आप फाइंड करके बताओ कि उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, तो आप लिखो formula M R square divided by two और उसको सोल्व कर लो। ये तो बात थी कब, जब आपका ऐसे एक्सिस ऑफ रोटेशन है और डिस्क है वो इस तरह से रोटेट कर रही हो, तो ये फॉर्मूला लगाओगे। लेकिन क्या हो अगर डिस्क को ऐसे सीधा कर दिया जाए, ऐसे डिस्क है मतलब इस तरह से रोटेट कर रही है, डिस्क को अगर ऐसे कर दिया जाए, सीधा कर दिया जाए, देखो फ्लैट, मैं अभी बताता हूं, एग्जांपल देता हूं आपको, है ना। देखो ये हमारी डिस्क है, ये हमारी डिस्क है, ये पहले ऐसे रोटेट कर रही थी, ऐसे रोटेट कर रही थी। अब क्या करूंगा, डिस्क को ऐसे सीधा कर दिया और एक्सिस ऑफ रोटेशन ये है। अब इसके बीच में से, अब इसके बीच में से एक्सिस ऑफ रोटेशन निकल रहा है, समझ पा रहे हो। और डिस्क ऐसे रोटेट कर रही है, देखो ऐसे रोटेट कर रही है, डिस्क ऐसे रोटेट कर रही है। अब समझ पा रहे हो ना। अब ये वाली सिचुएशन खत्म हो चुकी है। अब क्या हो रहा है, अब यहां इस बीच में से हमने निकाल दिया एक्सिस ऑफ रोटेशन को, और एक्सिस ऑफ रोटेशन देखो उसके अलोंग इस तरह से रोटेट कर रही है हमारी डिस्क, इस तरह से। अब ऐसे ऐसे रोटेट रोटेशन नहीं हो रहा, बिल्कुल टेढ़ा रोटेशन हो रहा है, समझ पा रहे हो ना। ऐसी सिचुएशन में मोमेंट ऑफ इनर्शिया को कैसे फाइंड करेंगे अभी बताता हूं, पहले स्क्रीनशॉट ले लो। सो इस बार की सिचुएशन में क्या है, देखो डिस्क को क्रिएट करते हैं और इस बार हमारी डिस्क इस तरह से रोटेट नहीं कर रही है। अच्छा डिस्क है तो इसको भर देता हूं पूरा अच्छे से, है ना भाई, डिस्क है ना ये, तो पूरी डिस्क है वो हमारी भरी हुई, ठीक है, पूरी डिस्क है वो हमारी भरी हुई है, है ना। अब डिस्क है वो ऐसे रोटेशन नहीं कर रही, मतलब ये एक्सिस ऑफ रोटेशन के अलोंग ऐसे रोटेट नहीं कर रही। डिस्क को हमने क्या किया है, डिस्क को बिल्कुल ऐसे ऐसे कर दिया सीधा, और डिस्क के अंदर से एक्सिस ऑफ रोटेशन बिल्कुल ऐसे हमारी डिस्क है और इसके बिल्कुल बीचों बीच एक्सिस ऑफ रोटेशन इस तरह से जा रहा है इस बार हमारा, ना। तो एक्सिस ऑफ रोटेशन कुछ दूसरे तरीके से जाएगा, तो इस तरह से एक्सिस ऑफ रोटेशन निकल गया, समझ पा रहे हो। और इसके चारों तरफ अब डिस्क ऐसे रोटेट कर रही है, पहले ऐसे रोटेट हो रहा था, अब ऐसे रोटेट कर रही है डिस्क। तो ऐसी सिचुएशन में क्या करेंगे, हम एक और एक्सिस को बनाएंगे। मान लो एक्सिस ऑफ रोटेशन इधर से ना निकल के ऐसे निकल जाता, ऐसे निकलता कुछ, अगर इधर से ऐसे निकल जाता तो भी बात यही थी भाई। जो हमारा एक्सिस ऑफ रोटेशन है, जो फिक्स पॉइंट यहां पे लिख देता हूं, ये एक्सिस ऑफ रोटेशन, तो रोटेशन है ना वो कुछ इस तरह से हो रहा है ना, अभी रोटेशन कुछ इस तरह से हो रहा है, ठीक है, इस तरह से डिस्क रोटेट करने लग रही है, ठीक है, इस तरह से रोटेट कर रही है। तो इस एक्सिस के अलोंग कर लो या इस एक्सिस के अलोंग करेगी तो कुछ इस तरह से रोटेशन हो जाएगा या इस तरह से हो जाएगा, बात तो एक ही है। तो ऐसी सिचुएशन में हम एक परपेंडिकुलर एक्सिस को ड्रा करते हैं। जब भी ऐसी सिचुएशन आती है हम एक परपेंडिकुलर एक्सिस को ड्रा करते हैं कुछ इस तरह से। अब ये एक्सिस है ना इस डिस्क के निकलेगी बीचों बीच, देखो ये निकल गई, यहां से एंटर हुई और देखो उधर से एंटर हो रही है, डिस्क है ना ऐसे है, ऐसे ऊपर से एंटर हो रही है, नीचे से निकल रही है, पर डिस्क ऐसे दिख रही है हमें, तो ऊपर से एंटर की और नीचे से निकल गई, देखो यहां से।
ये है परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम। इसको क्या बोलते हैं? Perpendicular axis theorem. तो जब देखो दोनों एक्सिस है उसके परपेंडिकुलरली एक हमारी एक्सिस है वो आनी चाहिए, वो हमने ड्रा कर दी। अब देखो जो एक एरिया है उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया मान लेना है आई डैश, और दूसरे वाले का भी कितना होगा आई डैश ही, क्योंकि बिल्कुल बीचों बीच जा रही है भाई, एक हिस्से का आई डैश है तो दूसरे का भाई आई डैश ही होगा। तो देखो जो टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया है वो हो गया I equals to I dash plus I dash. बिल्कुल अगर दोनों को जोड़ दिया जाए तो I इक्वल्स टू हो जाएगा कितना, टू आई डैश। हमें बताओ क्या निकालना है, हमें तो वैल्यू निकालनी है आई डैश की, है ना। तो यहां से हम लिख सकते हैं, देखो I dash equals to I upon में टू। अच्छा आई तो थोड़ी देर पहले अपन ने निकाल लिया था, आई तो कितना था अपना, आई इक्वल्स टू, देखो I dash equals to M R square divided by two और अपॉन में हो जाएगा टू। ये हो गया, ये निकाला था ना थोड़ी देर पहले, डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया यही होता है। तो यहां से हम इसको लिख सकते हैं I equals to, I equals to M R square upon में फोर, एम आर स्क्वायर अपॉन में फोर, ये इसको लिखा जा सकता है I equals to M R square upon में फोर, एम आर स्क्वायर अपॉन में फोर। ये होगा हमारा answer. Answer just means moment of inertia का फॉर्मूला। अगर आपको कहे ना कि जो डिस्क है ना वो हमने ऐसे रखी है, अगर एक्सिस ऑफ रोटेशन को देखो, मैं उसी पेपर से समझाता हूं आपको दोबारा से। देखो जैसे ये हमारा पेपर है, देखो इस तरह से ये हमारा एक्सिस ऑफ रोटेशन है, देखो इस तरह से। और मैं अगर बोलूं कि ऐसे डिस्क रोटेट कर रही है तो फॉर्मूला लगाना है M R square by two, ठीक है। लेकिन अगर मैं बोलूं कि डिस्क के इस तरह से एक्सिस ऑफ रोटेशन, डिस्क तो ऐसे ही है, एक्सिस ऑफ रोटेशन को वहां से हटा के ऐसे बीच से निकाल दिया है ना, बिल्कुल बीच से, और अब डिस्क ऐसे रोटेट करने लगी, तो इसका मतलब है क्या करना है, M R square divided by four, जैसा कि इसमें हो रहा है। ये होगा परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम की हेल्प से। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। सो ये था बच्चों हमारा आज का वीडियो, जिसके अंदर हमने देखा कि हम एक डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि एक सिलेंडर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया कैसे फाइंड आउट करना है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।